हाल ही में Madhya Pradesh के वन विभाग ने नई dolphin जनगणना रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार 425 किलोमीटर लंबे चंबल अभ्यारण्य में मात्र 68 dolphin बची हैं। ये राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य भारत के 3 राज्य Madhya Pradesh, Uttar Pradesh और Rajasthan से होकर गुजरती है। चंबल नदी में dolphin की संख्या 4 वर्षों में 13% तक कम हो गई है। तो जानेंगे कि चंबल अभ्यारण्य में dolphin की संख्या क्यों कम हो रही है और इसका कारण क्या है। So let us start. Madhya Pradesh के वन विभाग की नई dolphin जनगणना रिपोर्ट के अनुसार ये जो चंबल अभ्यारण्य है जो 425 किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, उसमें dolphin की संख्या लगातार कम हो रही है, जो अब केवल 68 बची है। ये अभ्यारण्य Madhya Pradesh, Uttar Pradesh और Rajasthan से मिलकर बना हुआ है। ये रिपोर्ट जून के आखिरी सप्ताह में आई है। आपको मैं मैप में चंबल नदी का लोकेशन भी दिखा देती हूँ, जो Madhya Pradesh, Uttar Pradesh और Rajasthan से होकर गुजरती है। Dolphin जनगणना रिपोर्ट के अनुसार dolphin की संख्या लगातार घट रही है। इसके लिए 2006 में सुप्रीम कोर्ट की सेंट्रल एम्पायर्ड कमेटी ने नदी की वनस्पतियों और जीवों को बचाने के लिए अभ्यारण्य क्षेत्र में जो रेत के अवैध खनन हो रहे हैं उनको रोकने का आदेश दिया था। मुरैना में चंबल अभ्यारण्य में देवरी घड़ियाल इको पार्क के मुख्य वैज्ञानिक Jyoti Dandotiya ने कहा है कि अवैध रेत खनन और पानी की खपत इतनी विकट है कि यह नदी के पूरे पारिस्थितिकी तंत्र को खतरे में डाल रहा है। Principal chief conservation of forest के प्रधान SK Mandal ने कहा है कि dolphin की संख्या में कमी चिंता का विषय है, लेकिन चंबल 3 राज्यों के लिए एक जीवन रेखा है, जिसके कारण MP, UP और Rajasthan के निवासी लोग इस नदी में से रोजाना पानी निकालते हैं। इसी तरह Madhya Pradesh के भिंड और मुरैना और Rajasthan के धौलपुर में अवैध बालू खनन का धंधा जोरों पर है। अवैध रेत माफियों के खिलाफ कार्रवाई करते समय वन टीमों को कई बार जानलेवा हमलों का सामना करना पड़ता है। वन टीम को स्थानीय लोगों का समर्थन चाहिए, जो उन्हें कभी नहीं मिलता। Dolphin की बात करें तो dolphin एक संवेदनशील जीव है और वन विभाग को इस जीव के बारे में ज़्यादा जानकारी प्राप्त नहीं है। इसलिए वन विभाग ने विशेषज्ञों की एक टीम बनाई है, जिसमें भारतीय वन विभाग संस्थान, और भारतीय वन्य जीव संस्थान के वैज्ञानिक शामिल हैं, जिन्होंने chambal में डॉल्फ़िन की आबादी की सुरक्षा और वृद्धि के लिए एक शोध किया है। विशेषज्ञों ने राष्ट्रीय जलीय जंतु की घटती संख्या पर चिंता जताई है। भारत का पहला wildlife institute of India जो देहरादून में है, उनके वैज्ञानिक कमर कुरैशी जो chambal में डॉल्फ़िन पर एक शोध कर रहे हैं, उन्होंने कहा है कि chambal में डॉल्फ़िन की अधिकतम वहन क्षमता 125 है। यह डॉल्फ़िन की एक दुर्लभ प्रजाति है जिसका नाम प्लेटनिस्टा गैंगेटिका है और प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ IUCN द्वारा रेड लिस्ट की डेंजर कैटेगरी में डाल दिया गया है। इसमें डॉल्फ़िन के स्थायी आवास के लिए कम से कम 3 मीटर गहराई और लगभग 266 मीटर प्रति सेकंड पानी का प्रवाह आवश्यक है। नदी की गहराई से लगातार अवैध खनन और कोटा में जल निकासी परियोजना की तरह बारहमासी समस्या नदी के पूरे पारिस्थितिकी तंत्र को परेशान कर रही है, जिसके कारण जल स्तर और प्रवाह कम हो रहा है। आपको बता दूं कि chambal नदी घड़ियाल का भी निवास स्थान है। कुरैशी जी ने कहा है कि हमें डॉल्फ़िन और घड़ियाल उनके दोनों के अनुकूल वातावरण के शोध के साथ साथ हमें उनकी संरचना प्रणाली के बारे में भी जानने के लिए शोध करना चाहिए। कुरैशी जी ने कहा है कि डॉल्फ़िन के बारे में अभी जानने के लिए काफ़ी कुछ है। इनकी अल्प विकसित आँखें, सर्फिंग से लेकर सर्फिंग तक डॉल्फ़िन इसे अल्ट्रासोनिक साउंड के जरिए उनकी सुनने की क्षमता। 1985 में पहली बार इटावा के पास chambal नदी में डॉल्फ़िन को देखा गया था। उस समय इनकी संख्या 110 से अधिक थी, लेकिन अवैध शिकार ने इनकी संख्या में कमी लाई। लेकिन अब अवैध शिकार समस्या नहीं है, इनकी प्रतिकूल आवास समस्या बन गई है। डॉल्फ़िन ही नहीं बल्कि घड़ियाल की आबादी भी प्रभावित हुई है। गंगा नदी डॉल्फ़िन और सिंधु नदी डॉल्फ़िन मीठे पानी की डॉल्फ़िन की दो प्रजातियां हैं। ये भारत, बांग्लादेश, नेपाल तथा पाकिस्तान में पाई जाती हैं। केंद्र सरकार ने 5 अक्टूबर 2009 को गंगा डॉल्फ़िन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया था। गंगा नदी में पाई जाने वाली गंगा डॉल्फ़िन एक नेत्रहीन जलीय जीव है। विलुप्त प्राय इस जीव की वर्तमान में भारत में 2000 से भी कम संख्या रह गई है। इसका मुख्य कारण गंगा का बाढ़, प्रदूषण, बांधों का निर्माण एवं शिकार है। इनका शिकार मुख्यतः तेल के लिए किया जाता है और अन्य मछलियों को पकड़ने के लिए चारे के लिए प्रयोग किया जाता है। डॉल्फिनों में अल्ट्रासोनिक सुनने की और सूंघने की एक गजब की क्षमता होती है, जिनके कारण ये अपने शिकार को बहुत ही आसानी से पकड़ लेते हैं।
और यह मांसाहारी जलीय जीव होते हैं। dolphin को मछली नहीं, दरअसल एक स्तनधारी जीव के रूप में माना जाता है। इनमें मादा की औसत लंबाई नर dolphin से अधिक होती है। इनकी औसत आयु 28 वर्ष रिकॉर्ड की गई है। गंगा में डॉल्फिनों की संख्या में वृद्धि के लिए मिशन क्लीन गंगा के प्रमुख आधार स्तंभ बनाए गए हैं, क्योंकि पर्यावरण एवं वन्य मंत्री जयराम रमेश के अनुसार जिस तरह बाघ जंगल की सेहत का प्रतीक है, उसी प्रकार dolphin गंगा नदी के स्वास्थ्य की निशानी है। मैं आपको राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य के बारे में बता दूं, जिसे राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य भी कहा जाता है। यह अभ्यारण्य 5400 किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। इस अभ्यारण्य में घड़ियाल, लुप्तप्राय छत वाले कछुए और लुप्तप्राय गंगा नदी के संरक्षण के लिए उत्तरी भारत में संरक्षित क्षेत्र है। इस अभ्यारण्य में गंभीर रूप से लुप्तप्राय जीव रहते हैं, जिसमें घड़ियाल, लाल मुकुट वाले छत वाले कछुए, गंगा नदी के dolphin, कीस्टोन प्रजाति की और भी कई जीव इसमें रहते हैं जिनकी संख्या काफ़ी कम है। चंबल भारत में पाए जाने वाले 26 दुर्लभ कछुए प्रजातियों में से 8 का समर्थन करता है, जिसमें भारतीय संकीर्ण सिर वाला कछुआ, तीन धारी छत वाले कछुए और मुकुट नदी का कछुआ शामिल है। यह रहने वाले अन्य सरीसृप हैं। भारतीय फ्लैप सेल कछुए यहाँ पे रहते हैं। यह अभ्यारण्य एक रामसर साइट है। अभ्यारण्य में कई आम प्रकार की वनस्पतियाँ भी पाई जाती हैं, जैसे खैर, पलास, चुरेल, बेर और नदी के दोनों किनारों पर घास के मैदान। इस अभ्यारण्य परियोजना का प्रबंधन उत्तर प्रदेश वन विभाग के वन्य जीव विंग द्वारा किया जाता है और इसका मुख्यालय आगरा में है। तो ये थी चंबल नदी वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में और dolphin के बारे में। I hope आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.